हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका YouTube channel thesecretofinvesting में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं megasoft stock के बारे में। जैसा कि दोस्तों हम लोग ने ऑलरेडी कई बार डिस्कस किया था जब ये स्टॉक 70, 75, 80 के लेवल पे ट्रेड करा था कि इस स्टॉक में जिनका भी इन्वेस्टमेंट है उनको यहाँ पे ALERT हो जाना चाहिए। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं पिछले पाँच दिनों से लगातार कंटिन्यू बेसिस पे ये स्टॉक जो है आपको गिरता हुआ नजर आ रहा है। और दोस्तों यहीं आप लोगों को कुछ सीखने की बातें मिलती हैं कि stock market में कभी भी अगर आप लोग बहुत छोटे स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, जैसे कि ये कंपनी आप लोग देखने को मिलेगी केवल 483 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप आपको देखने को मिलता है। तो अगर आप लोग किसी माइक्रो कैप कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आप लोगों को टाइमिंग बहुत ज़्यादा मैटर करनी है, मतलब कि आप लोगों को करेक्ट टाइम पे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है, साथ ही साथ करेक्ट टाइम पे यहाँ पे एग्जिट भी ले लेना है, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को कभी भी बड़ा पैसा बनता हुआ नजर नहीं आ सकता, क्योंकि इन स्टॉक्स में आपको ईजीली मैनिपुलेटिंग होती हुई नजर आती है। कोई भी स्टॉक बेमतलब के रॉकेट बनता हुआ नजर आता है और साथ ही साथ बिना मतलब के कोई भी स्टॉक यहाँ पे आपको लगातार लोअर सर्किट लगाता हुआ नजर आ सकता है। जैसा कि अगर हम लोग इस स्टॉक के देखें तो पिछले छः महीने से या पिछले एक साल से बहुत ही बेहतरीन रिटर्न इस स्टॉक ने बना के दिखाया है। देख सकते हैं पिछले छः महीनों में 370% रिटर्न, मतलब कि अगर आप लोगों ने छः महीने पहले इन्वेस्टमेंट करा होता तो आपका पैसा यहाँ पे पाँच गुना ऑलरेडी हो चुका है। इतना बेहतरीन परफॉर्मेंस करके दिखाया है इस स्टॉक ने। एक साल की अगर हम लोग बात करें तो 506% रिटर्न, मतलब कि वन वे रैली जारी जारी है पिछले एक साल से। तो रॉकेट तेजी ऑलरेडी इस स्टॉक में देखने को मिल चुकी है। और अगर आप लोग यहाँ पे एकदम टॉप के लेवल पे इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे बहुत बड़ी गलती करने वाले हैं। यहाँ पे एकदम टॉप के लेवल पे आपको खरीदारी करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे पेनी स्टॉक दूसरे भी हैं जिनमें आप लोगों को अच्छा खासा मौका मिल रहा है नीचे के लेवल पे खरीदारी करने का, वहाँ पे जाके आप लोग इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। वरना मेरे हिसाब से आप लोगों को हमेशा लॉन्ग टर्म सिनेरियो रखना चाहिए और उन्हीं कंपनियों में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जो कि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, एक कंसिस्टेंट कंपाउंडर रही है। अगर आप लोग यहाँ पे megasoft जैसी आईटी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप लोग टाटा एलेक्सी की तरफ शिफ्ट हो सकते हैं, माइंडट्री जैसे स्टॉक को पिक करके चल सकते हैं, हैप्पीएस्ट माइंड जैसे स्टॉक को पिक करके चल सकते हैं, परसिस्टेंट सिस्टम जैसे स्टॉक को पिक करके चल सकते हैं। ये कुछ स्टॉक है जो आपको लॉन्ग टर्म में बहुत ही बेहतरीन वेल्थ बना के दिखाएंगे। तो आप लोग इनको फोकस करिए, ना कि megasoft जैसे स्टॉक को, जो कि यहाँ पे आपको ज़्यादा कुछ अर्निंग दिखाते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। पिछले कुछ साल की अगर हम लोग बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे कि नेगेटिविटी बहुत है इस कंपनी के अंदर। तो ऐसी नेगेटिव कंपनी के अंदर आप लोगों को पहली बात तो एंट्री नहीं लेनी चाहिए। दूसरी बात, प्रॉफिट ग्रोथ देख सकते हैं, पिछले 10 सालों में माइनस ट्वेंटी टू परसेंट की प्रॉफिट ग्रोथ है। कंपनी प्रॉफिट ही नहीं कमा रही है, लेकिन स्टॉक लगातार आपको भागता हुआ नजर आ रहा है। ट्रेडिंग ट्वेल्व मंथ में थोड़ा बहुत कंपनी ने प्रॉफिट कमाया, जिसके चलते यहाँ पे देख सकते हैं एक साल में 516% की तेजी देखने को मिली। और दूसरा जो पॉजिटिव पॉइंट था कि यहाँ पे कंपनी ने पूरा डेप्थ खत्म कर दिया है, एक भी रुपए का कर्जा नहीं है, जिसके चलते और इस कंपनी को थोड़ा बूस्टर मिला, तो और इस कंपनी में थोड़े अच्छे रिटर्न देखने को मिले। लेकिन अब एकदम टॉप के लेवल पे आपको यहाँ पे खरीदारी नहीं करनी है। और अगर आप लोगों के पास ऑलरेडी स्टॉक है तो धीरे धीरे करके आप लोगों को अपनी पोजीशंस जो हैं स्क्वायर ऑफ करते रहना है, प्रॉफिट बुकिंग करते रहना है। यही आपको यहाँ पे सजेशन देखने को मिल सकता है। आई होप काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा आपके लिए वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल पर फर्स्ट टाइम हो प्लीज़ चैनल को SCRIBE कर लीजिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।